छत्तीसगढ़ की राजधानी Raipur में आज पचासीवां Congress अधिवेशन शुरू होगा। इस दौरान लगभग 15000 प्रतिनिधि 2024 की चुनावी रणनीति पर विचार विमर्श करेंगे और चुनावी लड़ाई जीतने में मदद करने के लिए संगठनात्मक सुधारों को गति देंगे। इस बैठक में Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge, Sonia Gandhi, प्रियंका और Rahul Gandhi समेत कई दिग्गज नेता Congress के पहुंचेंगे। और इस बीच आपको बता दें, मेरी सहयोगी ने भूपेश Baghel से खास बातचीत की, क्या कुछ कहना है 2024 के आम चुनाव में बीजेपी से निपटने के लिए विपक्षी एकता को लेकर क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
Plenary session की अगर खास तौर पे बात करें तो 2024 में किस तरह से Congress अपना रोल प्ले करने वाली है उसको लेकर भी चर्चा होगी और छत्तीसगढ़ में भी चुनाव आने वाले हैं। आपको क्या लगता है कितना प्रभाव इस plenary session का छत्तीसगढ़ चुनाव को लेकर पड़ेगा? और 2024 की बात करें तो क्या जो विपक्ष की एकता की बात congress party ने उठाई है, Mallikarjun Kharge जो Congress अध्यक्ष है उन्होंने उठाई है, उसको लेकर क्या कुछ चर्चा हो सकती है?
बहुत सारे सवाल आपने एक साथ कर दिए। <clears throat> पहली बात यह है कि इस plenary session में देश में जो आम चुनाव होने वाले हैं उसमें क्या-क्या मुद्दे होंगे और किस दिशा में जाएंगे उसकी तैयारी तो होगी, पक्की बात। दूसरी बात है कि छत्तीसगढ़ में इस plenary session की जहाँ तक की बात है तो निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ में इसके पहले कोई plenary session हुआ नहीं था, पहली बार हो रहा है, तो यहाँ के लोग बड़े उत्साहित हैं और Congress के लिए ये तो बिल्कुल मील का पत्थर साबित होगा और मैं समझता हूँ कि ऐतिहासिक होगा। तीसरी बात यह है कि खड़गे साहब के नेतृत्व में आगे जो लड़ाई लड़नी है उसको रोड मैप बनेगा,
सर, ऑपोजिशन यूनिटी को लेकर आपका क्या अपनी राय है?
वो तय करेंगे, अध्यक्ष जी करेंगे।
आपकी राय क्या है सर?
मेरी राय ये है कि बिना Congress के कोई भी गठबंधन सफल नहीं होगी और देश में मान्य नहीं होगा।